हलो मोधी गेर फ्रेंड कैसे हो आप लोग आज में आप लोग के लिए एक बहुती दमदार प्रोड़ेक्ट लेकर आयी हूँ जो है आमला बैलो सिटी का आमला जूस और आमले के बहुती बहुती गुर्णक लिख और और आमला ostat मार्ण जैसा की आप सब जानते ही हैं तो अगर आमले को मैं सही बताओं अगर आपके सफेद बाल हैं और आप आमला कंटीन्यू रोज पीते हैं तो इससे आपका पेट दुरुस्त रहता है इम्मिन्यूटी पावर तो बढ़ती ही है लिकनी ये बालों के लिए भी एक बरदान है तो आज मैं आपको सफेद बालो को कैसे काला करें उसी के बारे मैं आपको बताने आई हूँ तो गैस मैं आपको ये बताती हूँ जैसा आप देख रहे हैं देख सकते हैं वीडियो में मैंने ये कप लिया कप के अंदर आमला जूस डाला हुआ है ये देखिए इसकी कॉंटिटी आप अपने हिसाफ से रख सकते हैं मैं तो आपको ये बोलूँगी कि आदा कप आप ले सकते हैं आमला जूस रोज और उनको आपको करना क्या है आपको सिर्फ बालों में तेल नहीं लगाना है पहले आ हमारा आमला जूस है उसको आप लेंगे और लेने के बाद एक लोई की कड़ाई में डाल देंगे रात बर के लिए और उस आमले जूस को फिर अपने बालों में रोज इसी तरह से जैसे हम पानी डालते हैं ना जब सर्द होते हैं उस तरीके से आपको अपने बालों में डा तो आपको क्या करना है दूपहर के डाइम भी अगर आप बाल दो रहे हैं आपको रोज कंटिन्यू आपको नियम बनाना है एक महीने तक कि आप आमला जूस अपने बालों में ढालेंगे और जिस दिन आप सैंपू करेंगे बालों को उस दिन शैंपू करने के बाद आपको आमला जूस डालना है ठीक है उससे पहले नहीं डालना है मतलब जैसे कि आपने आमला डाल लिया फिर उसके बाद सैंपू करने है तो पहले आप बालों को सैंपू करके उसके बाद आपको आमला जूस डालना है और उसके बाद तेल नहीं लगा यह आपको एक महीने तक करना है अगर आपने एक महीना तक इस तरह से बालों में अपने रोज कंटीनियो आमला जूस डाला सिर्फ डालना है और पानी नहीं मिलाना है इसमें तो आप देखना आपके बाल बालों को किसी डाई की जरूरत नहीं पड़ेगी यह नैच्रल कलर रहेगा और आपके बाल हमिशा हमिशा के लिए काले हो जाएंगे और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें अगर आप मोदी केर को सच में सच में हैं प्यार करते हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करेंगे और शेर भी करेंगे इसी तरह से मेरी वीडियो देखने के लिए और जो बैल है उसको भी दवा लीजिए तो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीस अपने कॉमेंट मुझे जरूर लिखें